नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। भ्रष्टाचार के खिलाफ bihar आर्थिक अपराध इकाई ने आज सुबह सुबह एक बड़ी कार्रवाई की है और bihar राज्य खाद्य निगम से जुड़े हुए एक अधिकारी के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों को लेकर के patna से लेकर के बेतिया तक के तमाम उनके ठिकानों पर छापेमारी हुई है। और यह सब हुआ है आज सुबह जब EOU को इस मामले को लेकर के उनके खिलाफ यह शिकायत मिली थी कि भ्रष्टाचार में संलिप्त आरोपी पर कई गंभीर आरोप हैं, तो इन तमाम चीज़ों को लेकर के एक साथ दबिश बनाई गई है EOU के द्वारा। और चाहे patna हो या फिर अधिकारी का जो बेतिया स्थित परिसर है, उन तमाम जगहों पर एक साथ यह छापेमारी हुई है। दरअसल EOU ने bihar राज्य खाद्य निगम के सहायक प्रबंधक सह उप महाप्रबंधक शिशिर कुमार वर्मा के ठिकानों पर शुक्रवार को छापेमारी की है। उनके खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का आरोप है और इसी को लेकर के शिशिर कुमार वर्मा के विरुद्ध आर्थिक अपराध थाना में 12 अक्टूबर 2023 यानी कि एक दिन पहले ही भ्रष्टाचार निरोध अधिनियम की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है। और इसे लेकर के bihar राज्य खाद्य निगम में कार्यरत रहते हुए उनके खिलाफ पैंतालीस लाख इकहत्तर हजार नौ सौ सड़सठ रुपए की परिसंपत्ति, जो कि उनकी आय से अधिक संपत्ति है, उसके खिलाफ उन पर मामला दर्ज हुआ है। और यह जो पैंतालीस लाख इकहत्तर हजार रुपये से ज़्यादा की आय से अधिक संपत्ति है, इसी को लेकर के अब EOU द्वारा विशेष न्यायालय निगरानी patna से प्राप्त सर्च वारंट के बाद उनके patna स्थित कार्यालय और आवास सहित patna और बेतिया के आवासीय परिसर में छापेमारी की जा रही है। इस दौरान उनके ठिकानों से जेवरात सहित कई अन्य प्रकार के कागजात और मोटर वाहन मिलने की खबर भी है। दरअसल patna और बेतिया स्थित उनके ठिकानों पर भी, भी रेड जारी है और EOU के द्वारा इसे शिशिर कुमार वर्मा के खिलाफ जो उनके खिलाफ अलग अलग किस्म के आरोप लगे थे और इसे लेकर के उनके खिलाफ जो मामला दर्ज हुआ था, उन मामलों में अब यह बड़ी कार्रवाई की गई है। और भ्रष्टाचार के खिलाफ EOU Bihar में अलग अलग अधिकारियों के खिलाफ पिछले लंबे अरसे से लगातार दबिश बनाए हुए है। कई जगहों पर आए दिन इस प्रकार की छापेमारी होती है और अब इसी क्रम में bihar राज्य खाद्य निगम के ये जो शीर्ष अधिकारी हैं शिशिर कुमार वर्मा, उनके खिलाफ EOU ने आज यह कार्रवाई की है। उनके खिलाफ पहले ही यह मामला दर्ज किया जा चुका है कि उन पर करीब 45 लाख रुपए से ज़्यादा की आय से अधिक संपत्ति दर्ज अर्जित करने का आरोप लगा है। तो इसी को लेकर के चाहे उनका patna स्थित आवास हो, चाहे उनका बेतिया स्थित आवास हो या फिर patna स्थित जो कार्यालय है, उन तमाम जगहों पर उन अब EOU यह खंगाल रही है कि आखिर इन्होंने पर जो ये आरोप लगे हैं कि इन्होंने आय से अधिक संपत्ति अर्जित की है, तो इसमें और ज़्यादा क्या-क्या इनके खिलाफ संपत्ति अर्जित की गई है, इनके द्वारा किस प्रकार से इन संपत्तियों का अलग-अलग जगह निवेश किया गया है, क्या ये जेवरात और ज़मीन में अर्जित जो आय से अधिक संपत्ति थी इसको निवेश किया गया है या फिर इनके पर और भी ज़्यादा संपत्ति अर्जित किया गया है। तो इनके द्वारा यानी कि शिशिर कुमार वर्मा के द्वारा आय से अधिक संपत्ति में और क्या-क्या खुलासे होते हैं, इसे लेकर के EOU के द्वारा उनके तमाम जो patna चाहे बेतिया स्थित जो कार्यालय और आवासीय परिसर है उन जगहों को खंगाला जा रहा है और उनको खंगाल करके यह पता किया जा रहा है कि आखिर इन्होंने ये जो संपत्तियां अर्जित की है इसका निवेश कहाँ हुआ है और क्या केवल यहीं तक संपत्ति है या इसके अतिरिक्त भी इन्होंने अन्य प्रकार की संपत्तियां अर्जित की है। तो इन तमाम चीज़ों को लेकर के EOU की यह बड़ी कार्रवाई अभी bihar में दो जगहों पर यानी कि patna में और बेतिया में जारी है। तो यह हम आपको बड़ी खबर के साथ यह छोड़े जाते हैं कि bihar राज्य खाद्य निगम के जो सहायक महाप्रबंधक हैं यानी कि डीजीएम हैं शिशिर कुमार वर्मा, उनके patna और बेतिया स्थित आवासीय और कार्यालय परिसरों में यह छापेमारी चल रही है।